हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 13 जुलाई का The Hindu newspaper और पीआईबी का इंपॉर्टेंट Current Affairs. तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी भी पेपर की तैयारी करते हो, पूछे जाने की 110% संभावना है। क्या है? संविधान हत्या दिवस 25 जून को सेलिब्रेट किया जाएगा, सरकार ने घोषणा कर दी है। कल हमने भी टेलीग्राम पे कटआउट शेयर किया था, ठीक है। और देखिए हम टेलीग्राम पे पूरा जो महीने का हमारा Current Affairs होता है नॉर्मली 7 पेज का, उसका PDF free of cost upload करते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। जून 2024 का अपलोड है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे agri fund for startups and rural enterprises, agri sure जिसको बोला जाएगा, तो इसको जल्दी से लॉन्च किए जाने की संभावना है, लॉन्च किया जाएगा। इसका मेनली काम होगा प्रोवाइड करेंगे सपोर्ट स्टार्टअप और एग्रीन्योर्स जो हैं, जैसे एंटरप्रेन्योर्स है ना, तो वैसे ही एग्रीकल्चर के सेक्टर में करने वाले जो हमारे भाई बहन हैं, तो उनको बिल्कुल सपोर्ट प्रोवाइड कराया जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है प्यारे भारत के लिए, ये है भूटान जो है वो ज्वाइन करेगा, भूटान ज्वाइन करेगा इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस। तो इसके लिए भारत ने thanks कहा है भूटान को, ठीक है, कि भैया ज्वाइन करने के लिए धन्यवाद आपका। तो इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस के बारे में बेसिकली बात करें तो पता होना चाहिए कि भैया इसको लॉन्च किया गया 2023 में टू सेलिब्रेट द 50वीं anniversary of project tiger. Project tiger कब लॉन्च होता है? ये आता है 1973 में, ठीक है। हमारी भारत सरकार और एनटीसीए जो है टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी बिल्कुल इसके लिए काम करते हैं। दूसरा देखिए, इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस जो है एक multi country multi agency coalition of 96 big cat range countries और नॉन रेंज कंट्रीज, ठीक है, नॉन रेंज भी है, ये भी याद रखना कि जहां पे है वो तो है ही है, नॉन रेंज भी इसमें शामिल, तो ये इंपॉर्टेंट बनता है ये वाला पॉइंट, ठीक है। और हेडक्वार्टर की बात करें इस alliance, international big cat alliance का, तो प्यारे भारत में, और इंडिया ने ग्रांट किया असिस्टेंस कितना, 150 करोड़ का 2023-24 से 2027-28 के लिए इस अलायंस के लिए, ठीक है। एम है मेनली इसका कंजर्व करना 7 जो बिग कैट की स्पीसीज है, जिनमें से 2 भारत में नहीं पाई जाती हैं और 5 पाई जाती हैं, अंडरलाइन किया है मैंने यहाँ पे जो भारत में पाई जाती हैं, जैसे कि tiger, lion, leopard, snow leopard, cheetah, ये भारत में देखने को मिल जाएंगे। अब बोलोगे चीता तो सर एक्सटेंट हो गया था 1952 में भैया, लेकिन 2022 में 8 चीता हम लोग लेके आए थे नमीबिया से, और मध्य प्रदेश के कौन से कू, चलो कमेंट करके बताओ कूनो था या कूलो था, ठीक है। नेशनल पार्क में हमने इनको रखा था, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वैसे ये 7 बिग कैट के लिए काम करेगा कंजर्व करने के लिए, जिसमें 5 भारत में है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है, पता होना चाहिए गाइज। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे इंडिया का first deep water container transshipment port जो है विजिनजैम, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है, पहले वैसे हम डिस्कस कर चुके हैं। अब बात करेंगे गालाथिया बे के बारे में। ये ग्रेट निकोबार में है, अंडमान निकोबार को देखना, मैप में पहले वैसे डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आज आपको सिर्फ बताना था कि Galathea Bay wildlife sanctuary जो है पीआईबी में भी न्यूज़ में थी, तो ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड के ग्रेट निकोबार में बिल्कुल देखने को मिलेगी। नेक्स्ट बात करेंगे एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल के बारे में गाइस। तो देखो ये जो स्कूल है ये स्टार्ट किए जाते हैं ई एम आर एस जो हैं उन्नीस सौ सत्तानवे अठानवे में मेनली इनका काम है क्वालिटी एजुकेशन देना, जो हमारे शेड्यूल ट्राइब के बच्चे हैं रिमोट एरिया में रहते हैं उनको, ठीक है। और इन स्कूलों में को एजुकेशनल रेजिडेंशियल स्कूल, मतलब ये जो स्कूल है ये को एजुकेशनल रेजिडेंशियल स्कूल होंगे फ्रॉम क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ। इसमें क्या नॉन एसटी बच्चे एडमिशन ले सकते हैं? जी बिल्कुल ले सकते हैं, नॉन एसटी जो बच्चे हैं एडमिशन ले सकते हैं। दस परसेंट ऑफ टोटल सीट तक इतना नंबर ऑफ बच्चे बिल्कुल एडमिट हो सकते हैं इस स्कूल में। और देखिए इसमें जो एजुकेशन है वो कंप्लीटली फ्री होगा। और national education society for tribal students, ये under ministry of tribal affairs ये मैनेज करेंगे। ये जो ई एम आर एस है एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल, इनका मैनेजमेंट और ये सब ये वाली सोसाइटी जो है ये देखेंगी under ministry of tribal affairs. अब आपसे सवाल है, ऐसे मतलब अगर मान लिया किसी ब्लॉक में E M R S school establish करना है, क्या करना है, E M R S school establish करना है, तो वहां पे कितनी पॉपुलेशन एसटी की होनी चाहिए? कमेंट सेक्शन में बता देना, पहले डिस्कस कर चुका हूं इनके बारे में, तो पिछले जो पीडीएफ है उनमें ये चीजें मिल जाएंगी आपको। लेकिन आपका भी यहाँ पार्टिसिपेशन थोड़ा सा होना चाहिए ना, जिससे कि लगे कि हाँ जिंदा हो आप भी। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और बिहार के बच्चों के लिए एक सवाल भी होगा इससे। मखाना देखो, वैसे तो बिहार के बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि देखो भैया क्या होता है, आई थिंक दो हज़ार बाईस में इसको जीआई टैग मिला था या तेईस में मिला था, ठीक है, मिथिला मखाना को, ठीक है। तो मखाना जो है बिहार प्रोड्यूस करता है लगभग नब्बे परसेंट ऑफ कंट्री, देश का टोटल जो मखाना होता है उसका, ठीक है। और देश में दो जगह काफ़ी फेमस देखने को मिलेगी आपको, जैसे मिथिला जो रीजन है बिहार का, और थंजावुर जो है तमिलनाडु, यहाँ भी मखाना होता है, लेकिन यहाँ नॉर्मली थोड़ा सा होता है, लेकिन ज़्यादातर भैया बिहार फेमस है, तो पता होना चाहिए आपको बिहार के बारे में। और मिथिला रीजन जो है बिहार का, उसमें आई थिंक पंद्रह से सोलह डिस्ट्रिक्ट बिहार के कवर होते हैं। तो अगर आप बिहार के किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, एसएससी का हो, बिहार पीसीएस, बीपीएससी का हो, तो उसमें आपको पता होना चाहिए कि मिथिला रीजन में कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट आपके आते हैं। पेपर में पूछा जाएगा निम्न में से कौन सा डिस्ट्रिक्ट इनमें से मिथिला रीजन में नहीं आता, ये पूछा जाएगा, और ऑप्शन में कोई ना कोई डिस्ट्रिक्ट मिलेगा, तो भैया ध्यान रख लेना, एक बार पढ़ लेना। और मखाना जो है ना, इसका दूसरा नाम है फोक्स नट, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे डीप वाटर डॉग फिश।
शार्क की एक प्रजाति डिस्कवर हुई है जिसका नाम है स्क्वेलस हीमा। तो ये क्या है स्क्वेलस हीमा? ये फिश है, याद रखना, ठीक है, कि फिश की प्रजाति है। कई बार Civil service PCS में देखने को मिलता है कि रिसेंटली ये चर्चा में था, तो ये क्या है, एनिमल है, फ्लावर है, प्लांट है, क्या है, तो ये आपको पता होना चाहिए, फिश है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे त्रिशूली रिवर, बाढ़ आ गई है, कुछ लोग बह गए हैं, तो नेपाल की रिवर थी, चर्चा में आई, तो हमने भी थोड़ा यहाँ पे बात करी, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे वर्कला के बारे में, ठीक है। तो ये केरला में पड़ती है ये जगह जो है, नेशनल जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट भी है ये, ठीक है। प्लेस इन न्यूज़ की बात करें तो आज आपको रेड सी घुमा देते हैं, ठीक है। वैसे पहले बहुत बार हम रेड सी के बारे में बात कर चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे ये है आपका रेड सी, ठीक है। तो ये पड़ता है इधर सऊदी अरेबिया, यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको रेड सी। कमेंट सेक्शन में मैं हर बार पूछता हूँ रेड सी को कौन कौन से देश की बाउंड्री टच करती है, जरूर कमेंट सेक्शन में बताना। इधर यमन, ओमान देखने को मिलेगा, कतर है, इधर कुवैत है जहाँ पे भारतीय फंस गए थे बहुत सारे, ठीक है गाइज। ईरान भी काफ़ी चर्चा में है। और रिसेंटली आपको कमेंट करके बताना है एससीओ का जो मीटिंग होता है वो कहाँ पे होता है, उस जगह का नाम बताना, ठीक है। शहर का नाम बता दो तो अच्छी बात है गाइज। आपके सजेशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। मिलेंगे नए दिन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।